हलो माई हेल्दी फूरी फ्रेंद्स और वेलकम तो मैं चानल क्विकन हेल्दी बाइट्स जैसा आप सब जानते हैं कि होली आने वादी है और होली त्योहार है रंगों का और मिठाईयों का पर वह होली है क्या जिसमें ठंडाई नहों तो आज मैं लेके आए हूँ यह इंस्ट ठंडाई मिक्स की रेसिपी अगर आपको यह देखना है कि मैंने आज इसे कैसे यूज किया है तो आप विडियो एंड जरूर देखिएगा तो यह विडियो शुरू करेंगे हम लेके काना जी का नाम क्योंकि होली काना जी की फेवरिट फेस्टिवल में से एक है तो बनाते हैं हम यह ठंडाई मिक्स तो सबसे पहले हम गरम करेंगे एक पान जैसा कि आप देख सकते मैंने यह पान को गरम करने के लिए रखा है एंड अराउंड टू-3 मिनिट्स मैं तू मिनिट्स मैंने इसको गरम किया है और यह पान अच्छे से गरम हो गया है तो आप एसे हाथ पर से लगा के देख सकते हो कि पैन में से एक हीट आ रही है मतलब इट्स दन बस अब आप फ्लेम स्विच ओफ करें एंड हमारे इंग्रीएंट्स हम डालना शुरू करेंगे तो पहले मैंने डाला है आमंड्स फिर मैंने डाला है और अन अंसल्ड़ पिस्ता अभी मैं डाल इसलिए तो बस इसलिए हमें इसे थोड़ा सा तॉस कर लेना है अब मैंने डाला है मेलन सीट्स और हम डाल रहे हैं में इंग्रीडियन्ट जो है ठंडाई का या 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 फैनल सीट्स मतलब खसकस और सौफ इसे भी डाल के हम अच्छे से एक बाद मिक्स करते वे तॉस कर ले है फिर हम डाल रहे है इसमें डालचीनी अराउंड एक टुकड़ा डालचीनी का मैंने लिया है अगर आपके पास पाउडर है तो आप वो यूज करे और मैंने डाला है पैपर कॉंस अराउंड वन टीस्पून इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पैपर कॉंस एक हलकी इसी गर्मास मिलती है बाकी चीज़े जो है वो थोड़ी कूल डाउन करने की है लाइक सौफ खसकस तो जो पैपर कॉंस का गर्मास है उससे भी हमें बहुत साटिस्फाक्शन मिलता है विन वी ड्रिंक अब इस अब इसमें यूज कर रहे हैं इसमें यूज कर रहे हैं अगर केसर तो इलाइची के मैंने जो ब्लाक सीद्स होते हैं ग्रीन कवर हटाने के बाद वो यूज किया है और साथ में मैंने डाला है अराउंड एक तु टेन स्ट्रांड ऑफ केसर अंड मैं डाल रहे हैं इसमें वन टेबल स्पून और रोस पेटल्स अब ड्राइड रोस पेट सारे इंग्रीडेंस हमने डाले हैं अब मैं इसमें डाल रहे हूं एक मेरा सीगरेट इंग्रेडिंट बीक्वेस अगेन आइओं ठंडाई ऐसा mix है जो हमारे इम्मधी बिलड़क हमारी इम्म्मक्री इम्मी को बिल्ड करने में हमें हेल्प करता है अग जयें ब्रूब हैं य तो इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर विच इस अगेन जो जो ट्रेडिशनल ठंडाई की रेसिपी होती है उसमें नहीं डलता बट आइफाइड दिस अ वेरी गुड ओप्शन और ये इम्मुनिटी बिल्ट अप करने में भी हल्प करता है तो मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारा ये बहुत ही फ्लेवरफुल और इम्मुनिटी बूस्ट करने वाला ठंडाई मिक्स रेडी है अब हम इसे थोड़ा कूल डाउन होने देंगे सो दाट ग्राइंड कर सके हम इसली तो बस आप इस तरह से टॉस करिए और विदिन टू टू त्री मिनट्स ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा अगर आप चाहें तो आप इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर सकते हैं सो दाट हीट ना हो इसमें तो यह कुछ इस तरह से रेडी हो गया है अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे तो यह मैं ले रही हूँ जो हम ने इंग्रीडिक्य suggest डाला है इसमें धंडाई मिक्स के लिए और यह कूल डाउन हो गया है तो अब आप इसली इसे एक मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लिजिए हमें फाइन पाउडर बना लेना है इसका तो मैं बस सब कुछ डालके इसका पाउडर बना लोंगी अब यह पाउडर जो बनने के बाद आप इसे बहुत तरीकों से यूज कर सकते हैं नॉर्मल आप जो ठंडाई मिल्क बनाते हैं वो तो आप बनाई सकते हैं बिल्कुल बट उसके अलावा भी आप इसे यूज कर सकते हैं जो मैं आपको बताऊंगी अभी second half में तो यह हमारा जो पाउडर है पहले मैं वो दिखाती हो आपको कैसा बनके रे कर लिजे एंड यह वन मंद तक आप इसे एजली यूज कर सकते हैं जैसे आप चाहें वैसे तो यह रेडी है तो अब मैं बना रही हूं यह ठंडाई मिक्स को मैंने यूज किया है बनाने के लिए खीर तो मैंने फुल फैट मिल्क है जो मैंने अच्छे से बॉइल करने लगा दिया है यह अच्छे से बॉइल हो गया है I prefer and मेरे घर पर भी सबको थोड़ा थिक खीर पसंद है तो मैंने थोड़ा इसे अच्छे से उबाल लिया है मिल्क को थोड़ा सिजा लिया है and then I am going to add rice in it तो मैं 1 cup rice लूँगी इसमें बट अगर आपको थोड़ा थिक नहीं करना है तो आप rice की quantity कम कर सकते है and एक boil आने के बाद ही rice डाल सकते हैं मैं यहाँ पर थोड़ा अच्छे से boil करके फिर rice डाल रही हूँ तो rice को मैंने अच्छे से दो लिया है and फिर मैं इसमें डाल रही हूँ around 1 cup of rice है मैं आपको दिखाती हूँ किसका measurement मैंने लिया है तो यह कटोरी है जिसका measurement मैंने लिया है वन लीटर मिल्क के लिए इसे rice को अच्छे से दो के बस इसमें डाल लिजे and जब तक rice cook नहीं हो जाता तब तक हमें इसे boil करते रहना है तो जब तक rice boil हो रहा है and rice हमारा cook के ready हो रहा है खीर ready हो रही है तब तक अगर आपने नहीं किया है तो मेरे चानल को subscribe कर लीजिए और हाँ बताइएगा जरूर कि आपको यह ठंडाई mix की recipe कैसी लगी तो comment section में मुझे जरूर mention करिएगा अपने feedback जरूर उसमें share करिएगा मेरे साथ and अगर वीडियो पसंद आई तो like भी जरूर दबाईएगा and notification bell on कर लीजे because उससे आपको मैं जभी भी नई वीडियो डालूंगी आपके पास एक notification जाएगा and you'll get to know कि मैंने नया वीडियो डाला है तो अब आप देख सकते हैं जो राइस है वो कुक हो गया है and milk भी थिक हो गया अच्छे से and rice इसमें अच्छे से कुक हो गया तो अब मैंने जो थंडाई mix powder बनाया है वो मैं इसमें डाल रही हूँ तो around 3 टेबल स्पून अफ थंडाई mix का powder मैंने इसमें डालाया आप देख सकते हैं यह container तो जितना मैंने आपको quantity बताया है उसमें यह 500 ml का जार है यह पूरा फिल हो गया था तो अब मैं इसमें डाल के से अच्छे से mix कर ले रही हूँ राइस में ताकि इसका flavor अच्छे से enhance हो जाए and इसे हम थोड़ा stir कर लेंगे जिसको मैंने पाउडर करके रखा वाए तो मैं इसमें रॉक शुगर डालूँगी but if you prefer sugar और गुड़ you can use that तो जितना मैंने राइस लिया था उतना ही मैं इसमें शुगर डाल रही हूँ शुगर पाउडर and उसको भी डाल के हम अच्छे से mix कर लेंगे अब आप देख सकते हो मेरा जो खीर बना है वो कितना थिक है बट अगर आपको इतना थिक नहीं पसंदे तो आप easily like rice आप कम कर सकते हो like one third cup या half half cup आप ले सकते हो हमारा खीर भी विलकुल रेडी है and अब आप इसे enjoy करिए मैंने इसको serve किया था chilled तो मैं आपको दिखा रही हूँ मैंने इसे glass shots में इसको serve किया था तो बहुत ही मजा है आपको खा के तो आप भी ऐसा कुछ बनाइए and enjoy करिए इस holy पे और हाँ अगर आपको ये powder use करके कुछ और बनाना है तो आप इसकी कुलफी भी बना सकते है तो जैसे हम traditional कुलफी बनाते है या रबडी बनाते है बिल्कुल वैसे ही हमें बनाना है और last में 2-3 चमच इस mix का डाल के थोड़ी देर के लिए stir कर लेना है say around 2-3 minutes के लिए and हमारी कुलफी या रबडी जो है बलकि ठ्राइ करिएगा ये ठंडाई खीर और ठंडाई कुलफी की रेसिपी भी फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ till then stay safe, eat healthy and enjoy cooking wish you all a very happy holy in advance